कनाडा का Winnipeg city Hazelton Drive flat number 230। जी हां, कनाडा का ये वो पॉश इलाका है जहां पर Khalistani आतंकी Sukha दुनेके रहता था और इसकी यहीं पर इसी फ्लैट में गोली मारकर तीन हमलावरों ने हत्या कर दी थी। इसकी तस्वीरें News18 India के हाथ लगी हैं, जिसमें आप दीवारों पर साफ तौर पर देख सकते हैं कि किस तरह से गोलियों के निशान जो है वो नजर आ रहे हैं। बता दें कि Sukha की जब हत्या की गई उस वक्त Sukha इस फ्लैट में अकेला था और हत्या से कुछ दिनों पहले ही जो Sukha है उसकी Arsh Dalla से काफी तीखी कहासुनी हुई थी और उसके बाद आ, Sukha के साथ Arsh Dalla अलग हो गया था। आ, Sukha को Arsh Dalla ने इसी विनिपेग सिटी के हेजल्टन ड्राइव का फ्लैट नंबर 230 का एक आ, जो ठिकाना है वो बेसमेंट रहने के लिए दिया था और वहीं पर Sukha अकेला था। ये बात विरोधी गैंग को पता चल गई थी और उसके बाद घात लगाकर तीन हमलावर बाइक से आते हैं और वो Sukha के ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग करते हैं। नौ गोलियां जो हैं वो Sukha के सर पर मारी जाती हैं और ये कहा जाता है कि जो गोल्डी बराड़ का भाई है गुरलाल बराड़, उसकी हत्या करने के लिए इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया है। कनाडा पुलिस ने Sukha के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, लेकिन अब तक जो हमलावर हैं, शूटर्स हैं, उनकी शिनाख्त नहीं हो पाई है। वहीं हाल ही में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने जहांगीरपुरी में एक हिंदू शख्स की जिस तरह से हत्या की गई थी और जिसका मास्टरमाइंड Arsh Dalla था, उस उन दोनों की चार्जशीट में खुलासा हुआ है कि किस तरह से उन्होंने हत्या करने के बाद उस हिंदू शख्स की तस्वीर का वीडियो बनाया और उस वीडियो को पाकिस्तान आईएसआई तक पहुंचाया। इस चार्जशीट में के साथ एक तस्वीर भी सामने आई है जिसमें जो दोनों एसोसिएट्स हैं Arsh Dalla के, जगजीत और नौसाद, वो किस तरह से एक शख्स का गला रेत रहे हैं और वो तस्वीर जो है वो Arsh Dalla तक पहुंचाई गई। बता दें कि Arsh Dalla के ताल्लुकात पाकिस्तान आईएसआई, इसके अलावा khalistan tiger force के लखबीर सिंह रोड़े और लश्कर तैयबा से भी जुड़े पाए गए हैं। और जिस तरह से Sukha जो Arsh Dalla का बेहद करीबी था, लेकिन Sukha से Arsh Dalla का मनमुटाव हुआ और उसके बाद Arsh Dalla अलग रहने लगा। बता दें कि सूत्र ये भी बता रहे हैं कि जिस फ्लैट पर Sukha की हत्या की गई वहां पर अगर Arsh Dalla होता तो उसे भी मारने का प्लान जो है वो विरोधी गैंग ने बनाया था। हालांकि जग्गू भगवानपुरिया, गोल्डी बरार दोनों ये क्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने Sukha की हत्या की है, लेकिन अब तक अब पुख्ता तौर पर साफ नहीं हो पाया कि Sukha की हत्या के पीछे आखिर आ, कौन संगठन है, कौन लोग हैं और इस पूरे मामले में लगातार कनाडा पुलिस की जांच जारी है। आ, बता दें कि पंजाब से लेकर कनाडा तक अब बड़ी गैंगवार की आशंका जो है वो भी जताई जा रही है, क्योंकि अब Sukha की मौत का बदला लेने के लिए पाकिस्तान आईएसआई, खालिस्तानी और Arsh Dalla एक हो चुके हैं। वहीं कैलिफोर्निया में गोल्डी बरार भी अंडरग्राउंड हो गया, उससे अपनी मौत का डर सता रहा है।